नमस्कारं, सर्वेषां छात्राणां स्वागतम् अस्ति। अद्य वयं संस्कृतसाहित्येतिहासः इति विषयस्य प्रश्नाः पठिष्यामः। नमस्ते विद्यार्थियों, Sanskrit sahitya ka itihas नामक पुस्तक हमने पूर्ण कर ली है। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ प्रश्न बता रहा हूँ जो अत्यंत महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से। आप उन्हें लिख लीजिए। मैं दो दो बार बोलूँगा, आप उससे ध्यानपूर्वक सुनेंगे और लिखेंगे। इन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। पहला जो विषय है वो मैं रामायण एवं महाभारत से संबंधित विषय से संबद्ध प्रश्न बता रहा हूँ। यहाँ लिखा है, उपजीव्य ग्रंथानां विषये लिखन्तु। के उपजीव्य ग्रंथाः, उपजीव्य काव्याः के, उपजीव्य काव्य क्या हैं और उनके विषय में तेषां विषये लिखन्तु। उपजीव्य काव्य कौन कौन से हैं और उनके विषय में उनके नामों का उल्लेख कीजिए। दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न यहाँ पर आता है, रामायणस्य रचयिता कः अस्ति? रामायणस्य रचयिता कः अस्ति? तस्य कवेः नाम लिखन, लिखन्तु। रामायण के रचयिता कौन है, उनका नाम लिखिए। आगे, रामायणस्य रामायणे कति काण्डाः सन्ति? रामायणे रामायण ग्रंथे कति काण्डाः सन्ति? रामायण ग्रंथ में कितने कांड हैं? रामायणे कति काण्डाः सन्ति? रामायण में कितने कांड हैं? प्रत्येक प्रत्येक ना, प्रत्येकम नामानि लिखन्तु। प्रत्येक का नाम लिखिए। रामायणे कति काण्डाः सन्ति तेषां नामानि लिखन्तु। रामायण में कितने कांड हैं उनके नाम लिखिए। अगला श्लोक, अगला जो प्रश्न है वो है, रामायणे कति श्लोकाः निबद्धाः? रामायण में कितने श्लोक हैं? तो रामायणे कति श्लोकाः निबद्धाः। अगला है रामा, ये रामायण के प्रश्न जो थे ये मैंने आपको सारे बताए। अब कुछ प्रश्न मैं महाभारत के बता रहा हूँ।
पहला प्रश्न है, केन कारणेन महाभारतः शतसाहस्री संहिता कथ्यते? केन कारणेन महाभारतः शतसाहस्री संहिता कथ्यते? ये लिखा है कि महाभारत को शतसाहस्री संहिता क्यों कहा जाता है? केन कारणेन महाभारत शतसाहस्री संहिता कथ्यते? कथम कथ्यते, किस लिए कहा जाता है? अच्छा, कः विश्व प्रसिद्धः दार्शनिकः ग्रंथ महाभारतस्य अंशभूतः अस्ति? कः विश्व प्रसिद्धः दार्शनिक ग्रंथः, वह कौन सा विश्व प्रसिद्ध दार्शनिक ग्रंथ है? यह महाभारतस्य अंशः अस्ति, जो महाभारत का एक अंश है। उस ग्रंथस्य नाम लिखन लिखन्तु। कः ग्रंथः विश्व प्रसिद्ध ग्रंथः कः अस्ति? यह महा जो महाभारतस्य अंशः अस्ति। ठीक है, इसमें भगवत गीता ये उत्तर है। अगला, महाभारत महाभारतस्य लेखकः कः? महाभारतस्य लेखकः कः? महाभारत के लेखक कौन है? अगला है, महर्षि वेदव्यासः। महर्षि वेदव्यासस्य अपर नाम किम् अस्ति? महर्षि वेदव्यासस्य अपर नाम किम वर्तते? महर्षि वेदव्यासस्य अपर नाम, महर्षि वेदव्यास का दूसरा नाम कः अस्ति और क्या नाम है? कृष्ण द्वैपायनः, ये उनका नाम है कृष्ण द्वैपायनः। ये है महा महर्षि वेदव्यासस्य अपर नाम कृष्ण द्वैपायनः आसीत्। ठीक है, महाभारत के अभी यहाँ पर अगला क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ आपको। आ, ये लिखा है, शांति पर्व में मुख्य रूप से किन बातों का वर्णन किया गया है? महाभारते कति पर्वाणि सन्ति? महाभारते कति पर्वाणि सन्ति? महाभारत में कितने पर्व हैं? शांति पर्वणि, शांति पर्व में केन वा, काः वार्तानां, केषां वार्तानां वर्णनम् अस्ति? किन बातों का उल्लेख किया गया है? शांत महाभारतस्य शांति पर्वणि केषां वार्तानां वर्णनम् अस्ति। यहाँ पर एक और प्रश्न है, महाभारतस्य युद्धः कति दिनानि यावत् प्राचलत्?
महाभारतस्य महाभारतस्य युद्धः कति दिनानि यावत् अचलत्? महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? यहाँ पर मैंने आपको महाभारत एवं रामायण से संबद्ध कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न बताए हैं। अगले वीडियो में हम महाकाव्य से संबंधित प्रश्नों का उल्लेख करेंगे। धन्यवाद।